palworld एक ऐसा open world Pokemon like game जो कि pokemon से बेटर है। इस गेम में हम पल्स को ट्रेन कर सकते हैं, कैच कर सकते हैं, बैटल कर सकते हैं, वो भी ओपन वर्ल्ड में। एंड ऑल्सो माइनक्राफ्ट की तरह हम इसमें घर बना सकते हैं, चीज़ें क्राफ्ट कर सकते हैं, अपना बेस बना सकते हैं एंड अपने पल्स से अपने बेस में काम भी करवा सकते हैं, जो कि एक्चुअली इस गेम को बहुत ज़्यादा बेस्ट बनाती है। तो आज मैं palworld में 100 डेज सर्वाइव करने वाला हूँ। So hey guys, I am Alex and welcome back on Pocket 5। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो शुरुआत में हमें यहाँ पर तीन पल देखने को मिलता है जो कि हमें जगाते हैं because हम पता नहीं कुछ बेहोश वेहोश थे। एंड आफ्टर हमें पता चलता है हम एक आइलैंड में आ चुके हैं जहाँ पर सबसे पहले हमें एक टैबलेट मिलता है एंड इस टैबलेट को लेकर फिर मैं तुरंत ही निकल पड़ता हूँ इस आइलैंड की सफ़र में। तो एट स्टार्टिंग तो हम एक टेम्पल के अंदर होते हैं जिससे बाहर निकलने के बाद हमें अपनी दुनिया देखने को मिलती है जो कि काफ़ी खूबसूरत है। एंड आफ्टर हमें यहाँ पर एक ईगल स्टैचू देखने को मिलता है जो कि एक फास्ट ट्रैवल पॉइंट है। तो मैं इसे अनलॉक करता हूँ एंड फिर मैं कुछ वुड को यहाँ से कलेक्ट करता हूँ एंड उसी के बाद मेरे को यहाँ से क्यूट पर्ल्स देखने को मिलता है जो कि काफ़ी क्यूट थे। ओके, इस पिंक पर्ल के साथ बैटल करते हैं। इधर आ, इधर आ। अबे भाग कहाँ पर आया? पंच खा ले। ओए कितना तेज भागता है। अबे शिनचैन की औलाद है क्या? अबे कहाँ जा रहा भाई, भाग गया वो शिट। भाई फिर मैं पापी पेट के लिए कुछ बेरीज कलेक्ट करता हूँ एंड ऑल्सो कुछ स्टोन भी कलेक्ट करता हूँ। एंड अब बात थी वुड की, तो वुड के लिए माइनक्राफ्ट की तरह हमें पेड़ में पंच मारना पड़ता है, लाइक हाथ नहीं टूटते क्या? भाई जब आफ्टर एट में यहाँ से एक ब्रांच बनाता हूँ एंड ये माइनक्राफ्ट के क्राफ्टिंग टेबल की तरह है because इसके अंदर हम पिकेक्स, एक्स एंड ये सब चीज़ क्राफ्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं अपने लिए पिकेक्स क्राफ्ट करता हूँ एंड उसके बाद मैं आ जाता हूँ पल्स को मारने because पापी पेट का सवाल यार, इसकी मीट हमें खाना पड़ेगा। तो फिर क्या था, मैं इसको काफ़ी ज़्यादा कूटता हूँ एंड फाइनली से कुछ अटैक्स के बाद ये पल खत्म हो जाता है एंड मुझे इसका मीट एंड कुछ वुल मिलता है एंड इसे मारने के बाद इसका बड़ा भाई मुझ पर अटैक कर देता है। तो फिर क्या था, मैं इसको भी धो देता हूँ एंड आफ्टर that मैं कुछ स्टोन को माइनिंग कर ही जाता है कि मुझे पल्डियम फ्रेगमेंट मिलता है एंड इससे बनता है पल्स स्पीयर। तो मैं यहाँ पर ब्रांच में आता हूँ बट यहाँ पर पल्स स्पीयर का ऑप्शन दिखता ही नहीं है। एंड फिर मुझे पता चला कि हमें अपने टैबलेट में जाकर चीज़ें की रेसिपी को अनलॉक करना पड़ता है। लेवल बनने के साथ साथ हमें काफ़ी सारी न्यू रेसिपी मिलेंगी बट उनको अनलॉक करने के लिए हमें टेक्नोलॉजी पॉइंट का यूज़ करना पड़ेगा जो कि नीचे है। एंड फिर क्या था, मैं pearl spear, camp fire, wooden chest, bow and arrow and काफ़ी चीज़ों को अनलॉक करता हूँ। एंड अब फाइनली इस क्राफ्टिंग टेबल में पल्स स्पीयर बनाने का मार्क आ गया था। तो मैं यहाँ पर पांच पल्स स्पीयर बना लेता हूँ because मेरे पास पांच पेल्डियम फ्रेगमेंट थे। एंड आफ्टर that मुझे पता चलता है कि रात में काफ़ी कोल्ड होता है तो मैं यहाँ से कैंप फायर भी लगा लेता हूँ कोल्ड से बचने के लिए। एंड ऑल्सो मैं इसमें उल्लू की मीट भी पकाता हूँ। <laughs> नेक्स्ट में मुझे एक ऐसा पर्ल दिखता है जो कि काफ़ी ज़्यादा ही कूल लग रहा था। लाइक इसकी हेयर बिल्कुल ड्रीम बीच जैसे लग रही है एंड इसका नाम भी कुछ ड्रीम जैसा था। तो मैं इसको थोड़ा हिट करता हूँ एंड सोचता हूँ मैं इसे अपना फर्स्ट पर्ल के रूप में कैच करूँगा बट ये तो भाई मेरे पे शैडो बॉल कर रहा था। बट स्टिल मैं इसके अटैक से बचता हूँ इसको काफ़ी सारी हिट देता हूँ बट इसका एक ही शैडो बॉल मुझे मारने के लिए काफ़ी था। तो मैं तुरंत यहाँ से भागने के डिसाइड करता हूँ बट स्टिल मुझे इसे कैच करना था, मैं पल्स पे फेंकता हूँ बट उसी बीच दूसरा वाला मेरे को मार देता है। मैं जब अपडेट में रिवाइव होकर उसको वापस से कैच करने आता हूँ बट मेरे सारे पल्स पे पर खत्म हो गए थे इसके ऊपर। तो मैं सीधा साइड में आके पेल्टियम फ्रेगमेंट को कलेक्ट करने लग जाता हूँ अपने फर्स्ट पर्ल को कैच करने के लिए। एंड आफ्टर मुझे पता चलता है कि मैं अपने हर बढ़ते हुए लेवल के साथ अपनी एचपी, स्टेमिना या फिर वेट को इंक्रीज कर सकता हूँ। लास्ट बैटल में अपनी एचपी की वजह से अपनी लंका लग गई थी तो मैं यहाँ से एचपी को इनहांस करता हूँ। एंड फिर पता नहीं चलते चलते मुझे दो उल्लूस की बैटल देखने को मिल गई। लाइक ये एक दूसरे को क्यों मार रहा है भाई, मेरे को तो पता ही नहीं एक दूसरे को क्यों मार रहा है। बट जो भी हुआ मैंने इनके बैटल में बीच में फ़ायदा उठाया एंड मैंने एक को तो खींच दिया बहुत गंदा वाला एंड फिर दूसरा वाला आके इसे मार भी देता है। लाइक देखो एक दूसरे के मार रहा है। तो मैंने इनके बैटल में काफ़ी ज़्यादा फायदा उठाया एंड इनमें से हर एक को कूद डाला इनके बैटल के बीच में, जिससे कि मुझे काफ़ी अच्छे मटेरियल्स मिल गए थे इनसे। एंड फिर मैं घर आके इनको कैच करने के लिए कुछ पल्स पेयर बनाता हूँ। एंड ऑल्सो मैंने क्लॉथ को भी अनलॉक कर लिया था। एंड क्लॉथ क्या करता है, मैं डिफेंस भी देगा एंड रात को इसको क्राफ्ट करने के बाद हमें ठंड भी नहीं लगेगी। तो फिर क्या था, मैं इसे क्राफ्ट कर ही रहा था, बट बीच में मुझे एक बड़ा सा मैमथ दिख गया। एंड ये कितना स्ट्रॉन्ग है भाई, लेवल थर्टी फाइव का ये। एंड लिटरली भाई क्या ही पावरफुल है, तो इसे तो मैं कैच नहीं कर सकता। तो मुझे जल्दी जल्दी चिकन दिखा एंड लिटरली ये काफ़ी क्यूट लग रहा था, तो मैं सोचा इसे पहले कैच करते हैं, बट स्टिल अपना पहला बॉल तो मिस ही हो गया। बट फिर मुझे पता चला कि इसे हमें थोड़ा डाउन करना पड़ेगा, तो बिल्कुल मैं pokemon की तरह से डाउन करता हूँ। एंड फिर इसका हंड्रेड परसेंट कैच रेट था, तो मैं तुरंत ही पल्स पेयर फेंक के इसे कैप्चर कर लिया। एंड हाँ, मैं तुम्हें बता दूँ हर चीज़ के लिए आपको वुडन स्टोन ग्राइंड करना पड़ता है, तो मैं इस पार्ट को वीडियो से डिलीट कर दूंगा ताकि तुम लोग को बोरिंग ना लगे। By the way after grinding too much मैंने एक बो एंड काफी सारे एरोस को क्राफ्ट कर लिया था। डे फोर हो चुका है एंड अब मैं तैयार हूँ अपने बो एंड एरो के साथ इस ड्रीम बेस को कैप्चर करने के लिए। मैंने अपने छोटे चिकन को भेज दिया था लड़ाई करने, बट स्टिल ये चिकन को इग्नोर करके पता नहीं मेरी तरफ ही आ रहा था। लाइक क्या प्रॉब्लम है भाई तेरे को मुझसे, मुझ पर अटैक किया जा रहा है। एंड पीछे से उसका दोस्त भी आ रहा था, तो मैंने इसको कुछ डैमेज दी, बट स्टिल इसके अटैक मेरे पे गिर रहता है। एंड फिर मैंने इसको लो करके यहाँ से पल्स स्पीयर फेंका, बट इसका पोजन इफेक्ट मेरे पे था, तो पोजन इफेक्ट की वजह से मैं तो मारा गया, बट स्टिल ये बंदा कैच हो गया, जो कि बहुत औसम बात है। फाइव तरीके से हमारे पास आ चुका है ये ड्रीम बीस्ट, जो कि लुकिंग में बहुत ही ज़्यादा कूल है। And after catching this thing मैंने यहाँ से अपनी छोटी सी बेस बनाने की सोची, जहाँ पर मैंने अपना एक बेड बनाया रात को सोने के लिए। एंड ऑल्सो मैंने कुछ सामान को रखने के लिए अपने ड्रीम बीस्ट को काम दिया था चेस्ट बनाने का। एंड ऑल्सो माइनक्राफ्ट की तरह हम इसमें अनलिमिटेड सामान को कैरी नहीं कर सकते, तो हमें यहाँ से सामान रखने के लिए एक चेस्ट भी बनाना पड़ा, जहाँ पर हम अपनी चीज़ों को रख सकें अपना वेट घटा सके। एंड फिर मैंने अपने ड्रीम बीस्ट को काम दिया था एक palworld बनाने का, जिससे कि हमारी वेस्ट डिसाइड होगी। एंड इससे मैं अपने pokemon को भी हील कर सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक pokemon को हील करने रख दिया। एक सेकंड, तेरे साथ क्या हुआ भाई? अबे तू मर गया, ग्लिच है। अब इस पर डैमेज भी नहीं रहा, शायद से गेम का ग्लिच है यार। भाई फिर मैंने अपने ड्रीम बीस्ट को एक सौ आठ एरो क्राफ्ट करने दे दिया था, जो कि बहुत बड़ी अमाउंट है। एंड आफ्टर डेट मैं आ जाता हूँ फाइनली तरीके से कुछ पल्स के शिकार करने। तो काफ़ी देर घूमने के बाद हमें तो कोई पल अच्छा दिखा नहीं था, बट स्टिल यहाँ पर वो लोग दिख रहे थे, तो मैंने डिसाइड किया कि मैं इनको ही कैच करूंगा। तो उनको थोड़ा बहुत डैमेज दी एंड फाइनली तरीके से मैंने इसको कैप्चर कर लिया with using my pearl spear. But एक सेकंड भाई, तू अरे मेहमद से क्यों पंगा ले रहा है? ड्रीम बीस्ट वापस आओ, तूने तूने उस पर अटैक किया यार, भागना पड़ेगा वरना ये बंदा वन शॉट कर देगा। Lol. By the way after it मुझे यहाँ पे एक चेस्ट चाहिए जिसके अंदर से मुझे तीन पर्ल स्पीयर एंड कुछ गोल्ड मिले। बाय the way मैं अपने सेकंड चैनल लॉर्ड एलेक्स पर रोज palworld के गेम प्ले अपलोड करता हूँ, तो अगर तुम palworld के डेली गेम प्ले देखना चाहते हो तो उस चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लेना, link in description. By the way कुछ टाइम तक हमारा सफर चलता रहा एंड आगे मुझे हिरन दिखा जो घास खा रहा था एंड ये कितना कूल दिख रहा है। तो मैं तुरंत इसके पास चला गया इसे कैच करने के लिए एंड इसे एक हिट देने के बाद मेरे को पता चलता है कि ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है एंड ये मेरे पाल पर अटैक करा जो कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट था। एंड आफ्टर it में से काफ़ी डैमेज देता हूँ एंड ये मेरे को वन शॉट कर देता है। लॉल लाइफ भाई। एंड मैं खेल रहा हूँ हार्डकोर मोड, इसका मतलब पल्स का एक ही शॉट मेरे को मार सकता है, तो मुझे इस चीज़ पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। बट स्टिल मैं इसे काफ़ी ज़्यादा डैमेज देता हूँ वापस आके एंड आफ्टर that ये बंदा फिर मेरे को कर देता है वन शॉट। हैशटैग झंड life in comment. Hardcore mode खेलना बहुत ज़्यादा हार्ड है because तुम्हें एक छोटा सा मिस्टेक में मार सकता है।
तो इसे लाखों करोड़ों बार मरने के बाद मैं सीख गया था कि इसके अटैक को कैसे डॉज करना है। एंड अब तो लिटरली दो बंदे मेरे पे अटैक कर रहे थे, बट मैं दोनों के अटैक को एक साथ डॉज कर रहा था। पर घंटों की मेहनत पल भर में बर्बाद हो गई। लिटरली हार्डकोर मोड खेलना मौत को दावा देने के समान है। ओके, इस बार तो मैं सुजन को मार ही दूंगा। Let's go. ए, एक सेकेंड, ये ये कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं है, चमक क्यों रहा है भाई? ये कितना बड़ा चिकन है, लाइक क्या है ये? एक सेकंड, अबे ड्रैगन पल्स कर रहा है ये बंदा, क्या है भाई? ये मुझे एक मुर्गी मिला था जो कि काफ़ी ज़्यादा चमक रहा था एंड ये काफ़ी बड़ा भी था, तो मैं इसे कैच करने की ट्राई कर रहा था, बट स्टिल ये आया ही नहीं। एंड लुक एट this, ये कितना ज़्यादा बड़ा है नॉर्मल चिकन से, लाइक एक भाई इससे दस गुना बड़ा है। तो मैंने डिसाइड कर लिया था कि मैं इसे कैच करूँगा, बट मेरे ड्रीम बीस्ट ने पता नहीं क्यों अपने शेडो बॉल से इसका काम तमाम कर दिया। चिकन्स के मर जाने के बाद मैं यहाँ पर हिरन को भी ढूंढने आया, बट वो पता नहीं यहाँ से जा चुके थे, तो मैं काफ़ी ज़्यादा आगे जाता हूँ। एंड फिर यहाँ पर मेरे को एक फॉक्स मिलता है जो कि फायर फॉक्स था, जो कि मेरे को देख के भाग रहा था, लाइक इतना खौफ है क्या हमारे जंगल में। बट स्टिल मैं इसे थोड़ा बहुत तो भाई डैमेज देता हूँ। एंड उसके बाद फाइनली से मेरा ड्रीम बीस्ट इसके ऊपर टूट पड़ता है। एंड इस बार मैं काफ़ी ज़्यादा केयरफुल था कि ड्रीम बीस्ट इसे मार ना दे, इसलिए मैं तुरंत इसे पोके बॉल मतलब पल्स स्फीयर फेंक के कैप्चर कर लेता हूँ। एंड स्टिल एक बार में ये हो जाता है। I am lucky right now. And by the way इसके साथ साथ मुझे और एक पल दिख गया था, तो इसको भी मैं कैप्चर कर लेता हूँ एक ही पल्स स्फीयर थ्रो करके। एंड then काफी टाइम ट्रैवल के बाद मुझे दूसरा फास्ट ट्रैवल पॉइंट दिख गया था, तो मैंने अनलॉक किया। एंड उसके बाद नाइट भी हो चुकी थी। एंड नाइट पे मुझे ऐसे नाइट विंग्स दिख गया था जो कि एक फ्लाइंग पैल है। एंड मुझे चाहिए भाई, लिटरली चाहिए, तो मैं इसे काफ़ी ज़्यादा डैमेज देता हूँ। एंड स्टिल मुझे नहीं पता था कि इसके पास बहुत पावरफुल अटैक है, लाइक कि भाई मेरे भी क्यों डैमेज दे रहा है, मेरा पल वहाँ पर है ना। तो मैं इसे कैच करने की ट्राई तो कर रहा था, बट ये gust attack and aerial ace launch करता है जो कि awesome. By the way then मैं अपने पल्स पे इसको फेंकता हूँ इसे कैप्चर करने के लिए। एंड ये बहुत ज़्यादा पावरफुल था, तो एक बार में तो आता ही नहीं। एंड मैं काफ़ी ट्राई करता हूँ इसको कैच करने की, बट बहुत ज़्यादा ट्राइज के बाद फाइनली से ये बंदा आ जाता है मेरे पल्स स्फीयर के अंदर। तो मैंने कर लिया था एक फ्लाइंग पल को कैच। तो इन सब के बाद मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हो गया था, तो मैं अपने टूटे फूटे घर पे आके सो जाता हूँ। एंड फिर नेक्स्ट डे मैंने एक न्यू चीज़ अनलॉक कर ली थी जिसका नाम है ग्लाइडर। तो मैं तुरंत ही उस चीज़ को क्राफ्ट करता हूँ। एंड अब फाइनली से मैं बन चुका हूँ विंड का बादशाह। तो मैं यहाँ से मस्त तरीके से ग्लाइड करके अब निकल पड़ता हूँ और पल्स को कैच करने। बट फिर मैं अपने बेस में वापस आ गया था कुछ चीज़ लेने, बट जाने के टाइम मुझे ये बंदा दिख गया, लाइक ये कौन है। एंड लिटरली ये बंदा चीज़ों को सेल करता है एंड बाई भी करता है, बट इसके चीज़ें कुछ ज़्यादा ही महंगे थे, मेरे पास पैसे भी नहीं थे, तो मैंने इसको जाने ही दिया और फोकस किया अपने पाल कैचिंग में। तो यहाँ पे मैंने सेम पाल को कैच कर लिया था दो बार, because मुझे लग रहा था कि सेम पाल को कैच करके शायद से मैं इनका अपना काम करवा सकता हूँ। एंड ऐसे ये दिन बीत जाता है। एंड नेक्स्ट दिन सुबह उठ के मैं सेम काम करने वापस लग जाता हूँ, पल्स को कैच करना। मुझे मैं ऐसे टाइप की गेम को फर्स्ट टाइम खेल रहा हूँ, तो मुझे पता नहीं चला कि कब ट्वेंटी डेज बीत गए। एंड फिर मुझे ज़रूरत फील हुई एक वेस्ट की, तो मैंने काफ़ी सारी यहाँ पर वुड काटी एंड मैं लग गया मैं अपना खुद का घर बनाने। तो काफ़ी टाइम लगा, बट स्टिल मैं काफ़ी नूब हूँ, बट जैसे जैसे करके मैंने यहाँ से अपने घर को बना लिया था। एंड क्या ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिख रहा है अंदर से भी एंड बाहर से भी अच्छा ही दिख रहा है। बट फिर मेरे को याद आता है कि मैं अपने पाल से काफ़ी दिनों से काम करवा रहा हूँ एंड उनको खाना ही नहीं दे रहा हूँ।
तो फिर मैंने उनके लिए एक फ्रूट जार बनाई जहाँ पर मैंने कुछ बेरीज को रख दिया उनके खाने के लिए। एंड आफ्टर it मैंने यहाँ पर एक पल्स की स्टेचू बनाई जिससे मैं फाइव तरीके से अपने कैप्चर रेट को हाई कर सकता हूँ। एंड इसके लिए मुझे कुछ ग्रीन लाइट्स की जरूरत पड़ेगी जो कि ऑल ओवर मैप में मिलती है। भाई ये प्रोग्रेस तो दिख रहा है भाई, हमने काफी सारे पल्स को कैच भी कर लिया एंड अपनी एक बेस भी बना लिया जो कि काफी अच्छी बात है। एंड फिर यहाँ से मेरे पाल चीजें कलेक्ट करके रख सके तो मैंने उनको यहाँ पर एक चेस्ट भी दे दिया। एंड उसी के साथ मेरे पास पल्स स्पीयर खत्म हो गए थे तो मैंने काफी सारे पैलेडियम फ्रेगमेंट को कलेक्ट की एंड उनसे बना दिया कुछ पल्स स्पीयर जो कि लिटरली मेरा ये ड्रीम बीच आके काम कर रहा था। एंड then अपने घर को लाइट अप करने के लिए मैंने आज कुछ मशाल लगाई, जिसके बाद इनफ ग्राइंडिंग हो चुकी थी। तो मैंने कल पूरा वापस से पल्स को कैच करने, जहाँ पर मैंने कुछ न्यू पल्स को कैच किया, जैसे कि ये ईवी की तरह दिख रहा था। तो मैंने इसको कैच करने की ट्राई तो की बट स्टिल ये मारा गया पता नहीं क्यों। फिर रात को घूमते घूमते मुझे यहाँ पर एक अलग तरीके का पल दिखा जो कि एक पेंगुइन था एंड कुछ आइस एरो फेंक रहा था। तो मैंने तुरंत इसे भी कैप्चर कर लिया अपने पल्स स्पीयर को फेंक के। एंड रात में उल्लू ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। देखो मुझे रात का उल्लू मिल गया एंड पता नहीं कौवे से भी ज्यादा मैच कर रहा है। लिटरली हुट हुट की तरफ फ्लाई भी नहीं कर सकता, लाइक सिर्फ चल सकता है। बट क्या था, फिर हमने इसके साथ बैटल की एंड काफी टाइम के लॉन्ग बैटल के साथ मैंने एक को तो मार दिया था, दूसरा लो ही हुआ था कि मैंने तुरंत उसे कैप्चर कर लिया मरने से पहले। सुबह होते होते पता नहीं एक पल मेरे को देख के भागने लग गया, तो मैंने बोला कैसे भाग सकता है, तो मैं इसके पीछे जाके इसको मारता हूँ। एंड लिटरली काफ़ी ज़्यादा कूल दिख रहा था, लाइक कितना मस्त है। तो मैं इसे कुछ डैमेज देता हूँ अपने नाइट विंग के साथ एंड आफ्टर फाइव तरीके से मैं इसे कर लेता हूँ कैप्चर। एंड इन सब के बाद लिटरली हमने अपने सफ़र को बहुत आगे बढ़ाया, हमने बहुत से पल से बैटल की, बहुतों को कैच करने की भी ट्राई की, बट स्टिल तुम्हें तो बताइए मेरे गेम में हार्डकोर मोड पर जहाँ पर एक छोटी सी भी गलती मुझे मरवा सकती है। तो मैंने यहाँ पर काफ़ी टाइम तक बैटल की, काफ़ी पल्स को कैच करने की ट्राई की, बट स्टिल बहुत से पल्स पे फेंकने के बाद भी इस पल ने मुझे वन शॉट कर दिया। तो काफ़ी लंबे सफर के बाद भी अब तो बेस आ गया था, तो मैंने यहाँ पे अपने सारे न्यू पल्स को काम में रख दिया। एंड लिटरली देखो यार कितना क्यूट लग रहा है ये बंदा, लिटरली हाथ से ले जा रहा है पेरिस को खींच खींच के। भाई वे पल बॉक्स में हमें काफी सारे मिशन दिए जाते हैं जिनको कंप्लीट करने के बाद हम अपने बेस को अपग्रेड कर सकते हैं। तो मैंने लेवल थ्री के मिशन को कंप्लीट करके अपने बेस को लेवल फोर में ला दिया था। एंड चार लेवल होने के साथ साथ मेरे बेस में अब चार पल्स घूम सकते हैं। एंड लिटरली देखो कितना अच्छे तरीके से ये काम कर रहे हैं, लाइक एक पत्थर तोड़ रहा एंड दूसरा लेके जा रहा उसे अंदर रखने, लाइक क्या ही बात है। मुझे फिर मेरे को पता चला कि यहाँ पर काफी सारे मटेरियल्स कलेक्ट हो रहे हैं एंड हमारे चेस्ट काफी कम है, तो मैं यहाँ से मैं काफी सारे न्यू चेस्ट को लगा देता हूँ। एंड उसी के साथ साथ मैंने अपने पल्स के सोने के लिए काफी सारे बेड यहाँ से उन्हें दे दिया था ताकि रात को सो सके। एंड लिटरली रात को सोते हुए कितनी ज्यादा ही क्यूट लगते हैं, I love them all. और फिर नेक्स्ट बार यहाँ पर कुछ चिकन्स ने मेरे बेस पे हमला कर दिया था, बट फिर इनका चिकन बिरयानी बनाने तुरंत ही मेरे सारे पल्स आ जाते हैं। एंड लिटरली क्या ही हमला करे, लाइक दो चिकन है भाई, रहम खा लो, सब सब क्यों आ गए उनके ऊपर। तो फिर मैं काफ़ी टाइम तक पल्डियम फ्रेगमेंट कलेक्ट करता रहा because मुझे पल्स पेयर की काफ़ी कमी पड़ रही थी। तो इस बार मैंने काफ़ी सारे पल्स पेयर को बना लिया था। एंड पल्स को लॉन्ग रेंज से डैमेज करने के लिए एरोज भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मैंने यहाँ से दो सौ एरोज बना लिए। एंड उसके साथ साथ मैं यहाँ से एक न्यू वर्क बेंच बनाने में लग गया because ये चीज़ ना मेरे को अलाउ करेगी अपने पल्स के ऊपर राइड जो गियर होते हैं वो बनाने में, मतलब मैं अपने फ्लाइंग पल के ऊपर राइड कर सकता हूँ अगर मैंने इसे बना लिया। तो फिर क्या था, मैंने तुरंत इस चीज़ को बना लिया।
And thanks for my all pearls जो कि ये बहुत जल्दी बन भी गया। एंड आफ्टर मैंने देखा कि मेरी लेवल काफ़ी कम है एंड इसी खातिर मैं अपने फ्लाइंग पल की शैडल को बना नहीं सकता उस पर चढ़ने के लिए। एंड अब मेरे आंखों में आग उतर आई थी कि मैं जल्दी से जल्दी जाऊँ एंड अपने लेवल को स्पीड से बढ़ाऊँ। तो मैं निकल गया वाइल्ड फायर को कैच करने एंड जो भी पल्स मेरे को मिल रहे थे मैं तुरंत इसे कैच कर रहा था। एंड जो पल्स मेरे पास ऑलरेडी थे मैं उनको भी दोबारा से कैच करने लगा ताकि मेरी लेवल जल्दी से बढ़े। एंड उसी बीच मुझे एक क्यूट सा हाथी दिखा जिसको मैंने तुरंत ही कैच कर लिया। एंड उसी के साथ ये फुर्तीला बंदर जो कि लिटरली वुलू के अटैक से बच कैसे रहा है, लाइक क्या ही जंप करता है। तो मैंने इसे भी तुरंत ही कैप्चर कर लिया अपने पल फेयर से। एंड then सफर बहुत आगे बढ़ता गया एंड फिर मुझे यहाँ से कुछ फ्रूट मिले एंड इनके सहारे मैं अपने पल्स को कुछ स्पेसिफिक मूव सिखा सकता हूँ। बट then finally से मुझे वो हिरन वापस से मिल गया एंड इस बार मुझे इसको कैच करना ही था, बट मेरे pokemon कुछ ज़्यादा ही लेवल अप हो गए थे। तो फिर क्या था, मेरे नाइट विंग एक ही अटैक करता है एंड एक ही अटैक के साथ साथ इस हिरन को मार डालता है। लाइक क्या है भाई। तो हम अपने सफर पे बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गए थे एंड फिर मुझे अचानक से एक बॉस दिखता है जो कि नॉर्मल पल्स से बहुत ज़्यादा बड़ा था एंड इसका बॉस बार भी ऊपर आ रहा था। तो मैं समझ गया भाई इससे तो फाइट लेना बनता ही है। एंड लिटरली ये हार्ड कोर मोड है तो ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड है एंड ये एक ही शॉट में मेरे को मार सकता है, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा ध्यान में रखना पड़ेगा। तो मैं इसके एरो तो फायर करता हूँ एंड खुद के डिफेंस के लिए मैं पीछे छुपता जाता हूँ एंड लिटरली मेरे को वन हिट करने ही वाला था कि मैं बच जाता हूँ जैसे तैसे। एंड आफ्टर मैं डिसाइड करता हूँ कि मैं मतलब पत्थर के पीछे से लेके मारूंगा। तो उसके काफ़ी सारे अटैक को डॉच करने के बाद मैं काफ़ी ज़्यादा एरो इसके ऊपर बरसाता जाता हूँ एंड मैं नाइट विंग से लो भी कर देता है। एंड आफ्टर अब टाइम आ चुका था इसे कैच करने का, तो मैं तुरंत अपने पल्स फेयर को फेंकता हूँ एंड पता नहीं यार भगवान मेरे साथ ये क्या चीज़ था कि एक ही बार में ये पल आ जाता है। लाइक कैसे भाई कैसे, ये क्या लक है। मुझे इसे कैच करने के बाद मुझे यहाँ से एक एंशिएंट टेक्नोलॉजी पॉइंट मिलता है जिसका यूज़ मुझे अभी तक नहीं पता। बॉस को कैच करने के बाद हमारी सफर चलती जाती है दिन रात एंड रात को लिटरली मेरे फायर पर्ल उजाला कर रहा था जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। एंड इतनी खुशी कम नहीं थी कि हमें मिल चुका था और एक फास्ट ट्रैवल पॉइंट। एंड इसके कुछ ही नज़दीक में लिटरली मेरे को एक बहुत ही खतरनाक पल दिख गया। यार ये क्या चीज़ है, लाइक ये बैट की तरह दिख रहा है बट ये घोस्ट टाइप का लग रहा है। लाइक इसके ऊपर फ्लेम्स जो है ना कितने ज़्यादा ही अच्छे दिख रहे हैं। तो मैंने इसके ऊपर कुछ डैमेज की एंड इसके अटैक से बचता गया एंड काफ़ी ज़्यादा डैमेज करने के बाद मैंने डिसाइड किया कि मैं इसे कैच कर लूँगा। तो मैंने यहाँ से पल्स फेयर को फेंका एंड एक बार में तो भैया बंदा लिटरली कैच हो गया। एंड फिर मैं सफर में और आगे बढ़ते जाता हूँ जहाँ पर हमें कुछ मैंटिसेस दिखती है। लाइक ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा ही अच्छी थी, तो मैं इन मैंटिसेस में से एक को कैच करने में सक्सेसफुल हो जाता हूँ। एंड इसको लिटरली अगर मैं कैच नहीं करता तो तुरंत ही मेरा बर्ड आके से मार देता। लाइक कितना खतरनाक ये चीज़। भाई देखिए उसी बीच मुझे यहाँ से काफ़ी सारी एक भी मिल रही थी एंड मुझे पता नहीं इनका यूज़ अभी क्या है, बट मैंने इनको कलेक्ट कर लिया। एंड फिर बहुत ज़्यादा दूर तक हमारी सफ़र आगे बढ़ती गई एंड काफ़ी दूर जाने के बाद हमें यहाँ से वो हिरन वापस से दिख गया। लाइक देख सकते हो तुम, लिटरली इन्होंने मुझे बहुत बार सताया, लाइक बहुत बार इन्होंने मुझे मारा एंड कुछ बार तो मैंने इनको मार दिया। बट चल इस बार मैंने डिसाइड किया था मैं इसे कैच कर लूंगा। लिटरली अस्सी परसेंट हो भी गया था, बट फिर ये पर्स पर से निकल के पत्थर में मार के अपना सर ही फोड़ देता है। एंड ऑल्सो दूसरे वाले को मैंने नाइट विंग से मार दिया था। चलो हिरन तो कैच में नहीं आया, बट कुछ दूर बाद ही मेरे को यहाँ से दिख गया एक रिलम जो था seal realm of the invincible. But मुझे पता नहीं था कि ये चीज़ है क्या, तो मैं इसके अंदर निकल पड़ा एंड इसके अंदर मेरे को एक बॉस देखने को मिली जो कि लेवल 23 की थी। मैंने इसके साथ बैटल तो शुरू की बट मैं भूल गया था कि ये कुछ ज़्यादा ही पावरफुल है मेरे हैंडल करने के मुकाबले, तो इसने मुझे वन शॉट कर दिया। बाय the way जो भी हो इस सफर में मैंने काफ़ी ज़्यादा लेवल अप कर लिया था, तो फाइनली के साथ मैं नाइट विंग्स की शैडल को क्राफ्ट कर सकता था।
बट ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग चीज़ है, तो मैंने इसको अपने पल को दे दिया एंड मैं निकल पड़ा हंटिंग करने। बट स्टिल इन दोनों को क्या हुआ यार, लाइक एक तो मरा पड़ा है लेकिन दूसरे के साथ क्या हुआ है, बचाव बचाव चला रहा है क्या <laughs> भाई? तो तेरी लाइफ तो मोए मोए हो गई। बाय the way अभी मेरा मेन फोकस था कि पल्स को मार के उनके सीक्रेट मटेरियल्स को कलेक्ट करूँ, तो मैं बहुत से पल्स को मारता गया एंड उनके मटेरियल को कलेक्ट करता गया। एंड उसी बीच मुझे यहाँ से एक लामा दिख गई एंड लिटरली ये मेरे को पहले भी काफ़ी बार मिली थी बट हर बार ये मर गई थी। तो मैंने इस बार इसको सक्सेसफुली कैच कर लिया था अपने पल्स पेयर की मदद से। एंड उसके बाद मुझे एक टावर दिखा तो मैं इसके ऊपर रश कर दिया तुरंत ही। एंड इस टावर के अंदर मुझे पता नहीं क्या चीज़ है बट यहाँ पर दिखा था कोई बॉस है जो कि दस मिनट का बैटल था। तो तुरंत ही मैं इस बैटल के लिए एग्री कर देता हूँ। एंड फिर मैं आता हूँ कुछ अलग श्रीलम में जहाँ पर एक लड़की आई थी है। लाइक ये भाई खतरनाक तो लग रही है बट इसके पास एक खतरनाक बाल भी है जो कि है ये वाला। इसको देखने के बाद मेरी सट्टी वट्टी गुल हो गई एंड मैं भागता इससे पहले इसने मुझे वन शॉट कर दिया। लाइक हार्ड कोर मोड खेलना लिटरली बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। बाय the way अब मेरे अंदर बहुत ज़्यादा जोश आ गया था because मुझे स्ट्रॉन्ग ओपोनेंट मिल रहे थे जिनको मुझे हराना है एंड ये चीज़ गेम को और भी ज़्यादा हार्ड बना रहा था। एंड उसके साथ साथ मैं कुछ टाइम से वेस्ट से दूर था तो फाइन तरीके से मेरा नाइट विंग का शटल भी बन गया जिसके साथ मैं फाइन तरीके से मैं अपने नाइट विंग पे सफर कर सकता हूँ। एंड मेरा डेस्टिनी है उस सीक्रेट ट्री तक पहुंचना जो कि बहुत ज़्यादा दूर है। तो उसी रास्ते में मैं कुछ न्यू पर्स को कैप्चर भी करता हूँ जो कि काफ़ी ज़्यादा कूल होता है। एंड फिर मेरे को पता चलता है कि मुझे उस लड़की को हराने के लिए एक आयरन आर्मर बनाने की जरूरत है, तो मैं यहाँ पे काफ़ी सारे आयरन की ओर को कलेक्ट करता हूँ। एंड उसके बाद मैं और आगे बढ़ता हूँ जहाँ पर मुझे कुछ सीक्रेट एक भी मिलता है। एंड ऐसे ही हमारी जर्नी और आगे बढ़ती गई एंड मुझे यहाँ से वो डियर वापस से दिख गया। इस बार तो मुझसे बहुत ज़्यादा दूर भाग गया था बट स्टिल मैं इसे एक एरो मार देता हूँ जैसे तैसे। एंड फिर ये मेरे पास आता है एंड इसे कुछ डैमेज करने के बाद ही तुरंत ही मैं इसे कैप्चर कर लेता हूँ पल्स पेयर में। एंड लकीली इस बार वो एक ही पल्स पेयर में कैच हो जाता है। एंड इसी खुशी में मैं तुरंत घर आके फर्नेस बनाता हूँ एंड अपने इस फायर टाइप एरो को दे देता हूँ मेरे आयरन इंगट को मेल्ट करने। एंड ऑल्सो मेरे बेस में काफी सारे न्यू पल्स आ चुके थे जो कि काफी अच्छे तरीके से काम कर रहे थे। एंड इसके बाद मैंने एक न्यू आर्मर को अनलॉक कर लिया था जिसका मैं तुरंत क्राफ्ट करता हूँ। एंड ये ओल्ड वाले से लुकिंग में भी अच्छा था एंड लिटरली ये इससे डिफेंस में भी काफी ज़्यादा अच्छा है जो कि मुझे बैटल में काफी हेल्प करने वाला है। एंड ग्राइंडिंग यही नहीं रुकी, हमें अपने खाने की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए यहाँ पे बेरी प्लांटेशन की एरिया बनाई थी जिसपे मेरा एक पल बेरी प्लांट कर रहा था एंड दूसरा वाला हिरन लाइक मेरे को लकड़ी तोड़ के दे रहा था जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। एंड हमें स्ट्रॉन्गर बनने के लिए हमें और स्ट्रॉन्गर पल्स को कैच करना पड़ेगा। तो मैं नाइट विंग के पीठ में बैठ के बहुत जगह घूमने लगा बट स्टिल मुझे कोई और स्ट्रॉन्गर पल दिखा नहीं था। बट जस्ट मुझे कुछ न्यू पल्स एक मिल गए। फिर मैं अपने बेस आके अपने बेस को एक ब्रीड करना वापस से चालू करता हूँ जहाँ पर मैं एक ऐसी जगह बनाता हूँ जहाँ पर मैं पल्स आराम से रह सके एंड चीज़ों को भी कलेक्ट कर सके। एंड उसी के साथ मैं अपने घर पे कुछ फर्नीचर्स लगाता हूँ, स्टोरेज के लिए बड़ा बड़ा स्टोरेज रूम्स लगाता हूँ एंड ऑल्सो कुछ मोटर्स को भी बनाता हूँ। एंड मैं पल्स आराम से रेस्ट कर सके इसके लिए उनके लिए गर्म पानी का बाथ भी बनाता हूँ। एंड इसी बीच मैंने और एक सैडल बना ली थी जो कि थी मेरी इस डियर की सैडल। एंड फाइनली से मैं इस पर अभी राइड कर सकता हूँ कि बहुत ही ज़्यादा औसम बात है। एंड लुकिंग में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, लाइक देखो यार कितना औसम है ये चीज़। एंड बाय the way मैंने अपने इस मैंटिस के लिए भी एक सैडल बना ली थी जिसके सहारे मैं इस पर ग्लाइड कर सकता हूँ एंड ज़मीन में जाके इस पर राइड कर सकता हूँ। लाइक देख रहे हो, ग्लाइड एंड राइड दोनों का व्यवस्था है मेरा। एंड फिर काफ़ी दिन बन चुकी थी, मेरी ग्राइंडिंग बहुत अच्छी चल रही थी। एंड फिर मेरे को पता चला कि एंशिएंट टेक्नोलॉजी पॉइंट का मैं यूज़ कैसे कर सकता हूँ। तो एंशिएंट टेक्नोलॉजी पॉइंट से मैं यहाँ पे साइड में जो पर्पल बार है ना उसकी चीज़ों को अनलॉक करता हूँ। तो मैंने यहाँ से एक इंक्यूबेटर को अनलॉक कर लिया था जिसके बाद मैं इसे तुरंत प्लेस कर देता हूँ ताकि मैं स्ट्रॉन्गर पल्स को इससे हैच करवा सकूँ। एंड लिटरली मेरे सारे पल्स इसको बनाने में मेरी मदद करता है। एंड इसके बाद फाइनली से रेडी हो चुका था एंड दिखने में कितना औसम लग रहा। तो मैं इस पर रख देता हूँ ये फायर टाइप का एग।
एंड इसको लिटरली हैच होने में छः घंटे का टाइम लगेगा, लाइक इतना देर, बट कोई बात नहीं, हम सह लेंगे उतना टाइम। अब मेरी इनफ ग्राइंडिंग हो चुकी थी तो मैं आ गया था उस लड़की से बदला लेने जिसने मेरे साथ अगली बार बदसलूकी की थी। एंड इस बार इसके पल के लिए मैंने अपने स्ट्रॉन्गर पल्स को भेज दिया एंड लिटरली मेरे पल्स काफ़ी अच्छे तरीके से इसका सफाया भी कर रहे थे। तो मैं नाइट विंग्स तो इसके साथ बैटल लेता है एंड फिर मैं पीछे से इसको डैमेज देता हूँ एंड ये बैटल काफ़ी देर तक चलती रहती है एंड मैं काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी कर रहा था। मैं इसको काफ़ी देर तक डैमेज देता हूँ एंड पल पता नहीं मेरे पे भी अटैक करता है, बट मैं इसके अटैक को डॉच कर लेता हूँ। एंड आफ्टर that ये बैटल बहुत लंबी देर तक चलती है एंड ये बहुत ज़्यादा पावरफुल पल था, तो इसके ऊपर काफ़ी लंबी देर तक हमें बैटल करनी पड़ती है, but end of the time हम जीत जाते हैं इस बार। एंड हमें यहाँ पर मिल जाता है पाँच एंशिएंट टेक्नोलॉजी पॉइंट, जो कि बहुत अच्छी बात है। एंड फिर मैं घर पे आके और एक शैडल को क्राफ्ट करता हूँ जो कि था फ्लेम थ्रोअर। क्या फाइनली से मैं इस फॉक्स से फ्लेम थ्रोअर कर सकता हूँ, तो ये तो हो गई ऑसम बात। बट नेक्स्ट कुछ दिनों तक हमारा पाल कैचिंग चालू रहता है एंड फिर मेरे को पता चला एक न्यू चीज़ के बारे में जो कि था शील्ड। एंड क्या ये एक ऐसी चीज़ है जो गेम की स्टार्टिंग में मेरे को मिल जाती है, बट नॉलेज ना होने की खातिर मैं इसे बना ही नहीं पाया। एंड इससे क्या होता है, मेरे को डिफेंस मिलेगी बैटल में एंड कुछ पल्स के अटैक को भी रोक सकता है। तो फाइनली से मैंने इसको बना लिया, जिसके बाद मैं अपने बेस को अपग्रेड करने लग जाता हूँ, जहाँ पर मैं एक माइन बनाता हूँ जहाँ से मेरे पल्स अनलिमिटेड पत्थर को माइन कर सके। एंड देखो यार कैसे माइन कर रहा है पिकेक्स से ये। स्टिल अपग्रेड गोइंग ऑन। मैं यहाँ से और एक चीज़ को बनाता हूँ जिससे कि अनलिमिटेड वुड भी मेरे को मिल सके। एंड देख रहे हो हिरन कैसे सर मार रहे हैं। एंड लिटरली ऑफ स्क्रीन में इस बंदे ने मेरी बहुत ज़्यादा मदद की थी स्टार्टिंग से ही, तो मैंने इसका नाम रखा था बफी एंड अभी तक ये मेरा बेस्ट फ्रेंड बन चुका है। तो बेस्ट फ्रेंड होने के नाते तुझे काम भी करना पड़ेगा, ले जा मेरी एरो बना। एंड अभी तक मैं अपने बेस को लेवल सेवन तक अपग्रेड कर चुका था। एंड फिर मैं निकल गया वापस से कुछ पाल्स की शिकार करने, जहाँ पर फास्ट ट्रैवल पॉइंट का इस्तेमाल करके मैं काफ़ी दूर तक चला जाता हूँ। एंड फिर मुझे कुछ पल्स दिखते हैं जो कि एक बतख की तरह था, तो मैं तुरंत ही मैं इसे डैमेज देके कैप्चर करता हूँ। एंड आफ्टर it कुछ और पल्स भी थे यहाँ पर, जैसे कि मैंने इस जेर को कैच किया। तो अब मेरे पास शील्ड आ चुकी है, तो मैं वापस से आ गया था उसी बिल्ली से बैटल करने। एंड लिटरली शील्ड नीचे जो तुम ब्लू वाली लाइन देख रहे हो वो मेरी शील्ड प्रोटेक्शन है। शील्ड मुझे इसके एक अटैक से तो बचा लेता है, बट शील्ड को चार्ज होने में थोड़ा टाइम लगता है, तो मैं इसके नेक्स्ट अटैक से पिट जाता हूँ। लिटरली वो चीज़ काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थी। तो फिर मैंने डिसाइड किया कि मैं कुछ दूसरे पल्स को कैच करूँगा। एंड फिर मुझे यहाँ से और एक पल मिल गया था जो कि अपने सर पे आग लेके जा रहा था, लाइक कि कुछ हिरन की तरह सर पे आग भी लेके जा रहा है। तो फिर क्या था, मैं इसे कैच कर लेता हूँ। भाई वो कैट वाले बॉस तो कुछ ज़्यादा ही पावरफुल है, तो मैंने डिसाइड किया था कि अब मैं कुछ नया बॉस को ढूंढूंगा जिनको मैं कैच कर सकूँ। बट शायद उसी वक्त साइड से मुझे कुछ धुआं उठता हुआ दिखा, तो मैं धुएं को फॉलो करके निकल गया वहाँ पर। एंड मुझे यहाँ पर एक इनेमी का वेस्ट दिखा एंड पता नहीं क्यों इन्होंने एक pokemon को भी यहाँ पर कैद करके रखा है। तो मैं चला जाता हूँ अपने फ्लेम थ्रोअर को लेके इनको जलाने। तो फिर क्या था, अपना flame thrower goes on and इनके ऊपर फ्लेम थ्रोअर की बारिश पड़ जाती है। इसके काफी अटैक से बाद लिटरली लोग कितनी स्पीडली मर रहे हैं, लाइक मेरे अटैक से तो इनको डैमेज नहीं पहुंचता, बट फ्लेम थ्रोअर से क्या ही मर रहा है। तो मैंने लिटरली इनमें से हर एक को कुत्ते की मौत मारी एंड इन सबको मारने के बाद फाइनली से मैंने इस pokemon को भी अनलॉक कर दिया एंड ये चला गया तुरंत ही मेरे वेस्ट में। तो नए pokemon की खुशी में मैं रुका नहीं, मैं लिटरली बहुत आगे बढ़ता गया एंड बहुत देर तक सफर करने के बाद मुझे दूसरा टेंशन मिल गया, जिसके अंदर मैं तुरंत ही निकल पड़ा एंड यहाँ का बॉस था एक बॉस पेंगुइन, लाइक छोटे छोटे पेंगुइन का भाई ये किंग है। तो फिर क्या था, मैं इसका बैटल शुरू की एंड ये भी लिटरली काफ़ी ज़्यादा ही स्ट्रॉन्गर था। ये मेरे pokemon का फॉलो ना करके लिटरली मेरे से बैटल ले रहा था, लाइक मेरे पे अटैक कर रहा है, मेरे पे भाई दौड़ के आके मार रहा है, लाइक ये कितना पावरफुल है। एंड ये सोच रहा था कि भाई मैं बॉस को ही खत्म, मतलब मेन बंदे को खत्म करता तो pokemon तो वैसे ही नहीं लड़ेगा। तो फिर क्या था, मैंने इसके साथ बैटल की एंड काफ़ी ज़्यादा एरो बढ़ता है एंड लिटरली ये बैटल बहुत ज़्यादा लंबी देर तक चली एंड मेरे pokemon ने मेरी बहुत ज़्यादा मदद की इसको लो करने में। एंड इसको काफ़ी ज़्यादा लो करने के बाद आधे भी मैंने इसके ऊपर पोकेबॉल फेंक दिया। मैंने सोचा नहीं था कि आएगा, बट लिटरली पल्स स्पीयर के अंदर आ ही गया, लाइक एक ही बार में। तो इन सब के बाद मैं अपने बेस में वापस आया एंड इस किंग को अपने बेस में काम में लगा दिया। हाँ भाई था तू पहले किंग, बट फिलहाल तुझे मेरे बेस पे काम करना होगा। एंड लिटरली ये बंदा अपने काम पे निकल भी गया तुरंत ही। एंड उसी बीच में अपने नॉर्मल काम को कर रहा था, बेस को अपग्रेड, चीज़ें कलेक्टिंग, फार्मिंग करना, बट पता नहीं उसी बीच मेरे को पता चला कि ये ग्लिच हो गया मेरे साथ। लाइक पैराग्लाइडर क्या है भाई, हाथ में अटक गया लॉल। तो ग्लिचेस तो होते ही रहेंगे, पर हम अपने सफर पे आगे बढ़ते गए। एंड यहाँ पर मुझे एक राइचू जैसा pokemon दिखा, लाइक इसके टेल देखो बिल्कुल राइचू जैसे ही है। तो मैंने इसको थोड़ी बहुत डैमेज तो कर दी थी अपने अटैक को काउंटर करके। एंड आफ्टर it मैंने इसको तुरंत पल्स स्पीयर फेंक के कैच करने की ट्राई की, बट इसने डिस्चार्ज अटैक यूज कर दिया। एंड फिर कुछ देर आगे मुझे एक पिक दिखा एंड हॉग राइडर का पिक छूट चुका है जो यहाँ पर आ गया, तो मैं इसे भी कैप्चर कर लेता हूँ। एंड फिर आगे घूमते घूमते मेरे को देखने को मिलता है कि एक pokemon जो कि राउलेट की तरह मारता है तीर एंड बिल्कुल राउलेट की तरह दिखता है, जो कि लड़ रहा था कुछ इनेमी के बंदों से। तो मैं तो भाई इसकी मदद नहीं करने वाला, मैं डिसाइड किया कि इसी बैटल के बीच ये लोग इसे लो कर देंगे, मैं इसे कैच कर लूंगा। एंड मैंने बना लिया था कुछ मेगा स्पीयर, तो भाई इसके साथ काफ़ी ईजी था। तो मैंने काफ़ी देर तक इसके ऊपर कैच करने की ट्राई की, लाइक ये हो ही नहीं रहा था। एंड आफ्टर मैंने इसके ऊपर पल्स पर फेंका एंड लकीली वन परसेंट चांस था, बट जैसे तैसे ये बंदा इस बार कैच आ गया। एंड I am lucky, तो मैं यहाँ से तुरंत फिर निकल गया। एंड जाने के टाइम पर मुझे माइट ईगल मिल गया, जिसका नाम है ग्लाइडर बर्ड। एंड लिटरली मैं इसको पूरे मैप में ढूंढ रहा था। एंड ये बंदा काफ़ी ज़्यादा कूल है, लाइक इसको मुझे चाहिए because इसमें मैं ग्लाइड कर सकता हूँ। लाइक एक अटैक मारने से लिटरली कितना दूर ग्लाइड करके जा रहा था। लिटरली मेरा फेवरेट pokemon में से एक है इस गेम का। तो फिर क्या था, हम इसके साथ काफ़ी देर तक बैटल करते हैं एंड उसके बाद मैं इसे कैच करने की ट्राई करता हूँ। एंड लिटरली तुम सोचोगे नहीं, लेजेंडरी बॉस को कैच करने में मुझे इतना टाइम नहीं लगा। लाइक इसके ऊपर मैंने कितने पल पर बेकार हुए मुझे पता ही चला भाई कितना देर लगा। बट एंड ऑफ the time जैसे जैसे मैंने इसको कैप्चर कर ही लिया। एंड आफ्टर it मैंने और एक पल्स को कैच किया जिसके पीठ में कुछ कांटे वाटे लगे हुए थे। तो इन सब के बाद मुझे एक बॉस बैटल करना था एंड मैं उसके लिए बॉस ढूंढने लग गया, बट अपने आसपास कोई बॉस था ही नहीं। बट काफ़ी दूर में मुझे एक बॉस दिखा जो कि लेवल थर्टी का था, बट ये औकात से बाहर है। बट स्टिल उसके साइड में और एक बॉस था जो कि लेवल सेवनटीन का था एंड ऑफकोर्स इसे हम बैटल कर सकते। तो मैं तुरंत निकल गया उस बॉस के लिए एंड बहुत दूर जाने के बाद फाइनली से वो मुझे दिख भी गया। एंड लिटरली कुछ ज़्यादा ही बड़ा था, लाइक नॉर्मल वाले से कुछ ज़्यादा ही बड़ा है ये। तो भाई देखो इसके सामने मैंटिस कितना छोटा लग रहा है। बट फिर क्या था, मैं इसके ऊपर रश कर दिया। इसके रेंज में आने के साथ साथ ही मैंने इसके साथ बैटल शुरू कर दी। एंड इस बैटल में एक दिक्कत थी कि मैं अपने एरोस लाना भूल गया, तो मेरे पास काफ़ी कम एरोस थे, मतलब लिमिटेड एरोस के साथ मुझे इससे बैटल करना पड़ेगा। एंड बॉस के साथ लिमिटेड एरोस से बैटल करना कितना ज़्यादा दिक्कत की बात है तुम्हें पता ही होगा। तो लिटरली अटैक रहता है मुझ पर, मैं इसके अटैक डॉज कर जाता हूँ। इस बैटल में मुझे अपने पल्स के ऊपर डिपेंडेंट होना पड़ रहा था एंड लिटरली मेरे पल्स ने इसे लो कर दिया था। तो फिर मैंने अपने पल्स को फेंका इसे कैच करने के लिए बट मुझे लग रहा ही था वो नहीं आएगा, तो मैंने दूसरा वाला पल्स स्पीयर पकड़ लिया यहाँ से, बट उसी बीच उसने मुझे मार दिया। तो अब मैं समझ गया कि मुझे और प्रिपरेशन करने की जरूरत है, तो मैंने घर पे आके काफ़ी सारे एरो क्राफ्ट कर लिए एंड then मैं तुरंत रिटर्न आ गया उसके पास। एंड यहाँ पर अब हमारी बैटल वापस से शुरू हो गई थी एंड पता नहीं मेरा पल खुद ही इसे मेरे पास क्यों भेज रहा है, बट जो भी हो इस बार हमने इसे काफ़ी लो किया एंड लिटरली इस बार मैं इसके अटैक से बच बच के इस पर पल्स स्पीयर फेंक रहा हूँ एंड लिटरली एक लग भी गया एंड लकीली इसके अंदर ये बंदा नहीं आया। नहीं क्या ही हो सकता है, बट स्टिल मैं अपने उसके अटैक से बच बच के इसको पल्स स्पीयर फेंक रहा हूँ, इसलिए मैं ज़्यादातर पल्स स्पीयर मिस हो रहा है इसके ऊपर से, ताकि यार मैं उसके अटैक से डैमेज ना लेके मर ना जाऊँ, तो इसके लिए मुझे बार बार मूव आउट करना पड़ रहा है। बट जो भी जैसे तैसे मैंने इसको कैच कर लिया एंड फाइनली किसी ये बॉस हमारा हो चुका है। और यहाँ से जाने के टाइम मुझे रात में और एक पल मिला जो कि तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा, तो मैं ये इफेक्ट लगा देता हूँ जिसके खातिर तुम्हें दिखाई दे रहा है। तो then मैंने इसे भी कैप्चर कर लिया अपने पल्स स्पीयर को फेंक के एंड इतना सब कुछ करने के बाद भी स्टिल हमारा एक अभी तक आधा भी ऐच नहीं हुआ है। बट जो भी हो मैंने इस बड़े से जाइंट बॉस को हमारे वेस्ट में काम में लगा दिया था एंड लिटरली आने के साथ साथ हमारे वेस्ट में पानी देने का काम कर रहा था, जो कि काफी अच्छी बात है, मतलब पौधे अच्छे से ग्रो होंगे। आगे के कुछ दिन तक मैं नए नए पल्स को कैच करता रहा एंड उसी के साथ साथ मुझे काफी डिफरेंट एनिमीज वेस्ट मिले, जहां पर मैंने काफी सारे न्यू पोकेमॉन्स को बचाया एंड उसी के साथ मुझे एक वुल्फ पैक मिल गया था जहां पर दो वुल्फ मेरे ऊपर टूट पड़े थे, तो एक तो मर गया था बट दूसरे को मैं कैच करने में सक्सेसफुल हो गया। एंड उसी के साथ रात में हमें एक बहुत ही जाइंट कुछ pokemon दिखा जो कि एक्चुअली काफी ज्यादा खतरनाक दिख रहा था, तो इसको हमने जल्दी से इग्नोर किया एंड ऐसे ही हम सफर करते आगे बढ़ते गए एंड हमें नए अनोखे pokemon दिखते गए, जहां पर से मुझे एक बहुत ही बड़ा कुछ pokemon का ग्रुप दिखा, तो मैंने इसका हमला बोल दिया एंड हमला करके इसके बॉस को कैप्चर कर लिया। तो मेरे ये वाला पल देख सकते हो जो कि एक्चुअली में काफी ज्यादा डार्किश लग रहा है। बाय the way इन सब के बीच हमें और भी काफी सारे एनिमीज बेस मिल गए थे जिनको हमने बहुत गंदे तरीके से कूटा एंड लिटरली मेरे पल्स ने बहुत ज्यादा मेरी हेल्प की एंड इसी के साथ हमें न्यू बहुत सारे पल्स मिल गए थे एंड ये वाला लिटरली कितना ज्यादा अच्छा लग रहा है, like I love this pal literally. And after मैं और एनिमी बेस में रश कर रहा था बट यहाँ पर कोल्ड ने मुझे रोक दिया एंड एक्चुअली पास ही में ना एक स्नोई माउंटेन है जिसके खातिर मैं उधर मैं अभी जा नहीं सकता, तो मैं तुरंत यहाँ से निकल लिया। एंड फिर और बहुत सफर करने के बाद मुझे यहाँ पर एक स्टैचू दिखा, एक लेजेंडरी pokemon का। अभी कितना ज़्यादा खतरनाक है तुम देख के बता सकते हो कि यार कितना ज़्यादा इपिक लग रहा है, इसके पीछे कुछ फर है। एंड फिर मैंने देखा कि यहाँ पर ना एक बॉस भी है, तो भाई इस बॉस से तो बैटल करना बनता ही है। तो मैं तुरंत यहाँ पर निकल लिया डंजन के अंदर एंड इस डंजन में था एक बहुत ही बड़ा कुछ ड्रैगन एंड लिटरली पता नहीं क्यों पहले तो चल नहीं रहा था बट बाद में ये बहुत ज़्यादा खतरनाक देखने को लग गया। तो मैंने तुरंत ही अपने pokemon को बाहर निकाला, इससे बैटल शुरू कर दी। भाई ये पल कुछ ज़्यादा ही खतरनाक लग रहा था एंड लिटरली कुछ ज़्यादा ही खतरनाक भी था। ये मेरे पल्स को इग्नोर करके लिटरली मेरे पे रश कर रहा था, लाइक क्या क्या दिक्कत है। एंड ये ड्रैगन ब्रीड भी कर सकता है जो कि बहुत खतरनाक है। तो फिर क्या था, हमने बहुत लंबी बैटल ली इससे एंड बहुत लंबी बैटल के दौरान हमने काफ़ी ज़्यादा इसको डैमेज कर दिया था। एंड ये लेवल 23 का था तो इतना खतरनाक तो है ही नहीं हमारे लिए। बहुत लंबी हमारी बैटल चली एंड हमने इसको लगभग फ्रीज भी कर दिया। एंड उसके बाद काफ़ी ज़्यादा लो करने के बाद मैं इसे कैच करने की ट्राई कर रहा था एंड एक्चुअली इसका कैच रेट ओनली 0.26% है, तो भाई बहुत ज़्यादा लो है। बट स्टिल मुझे काफ़ी ज़्यादा पल्स पर फेंकना पड़ेगा, मुझे पता था, तो मैं एक पल्स पर फेंकता गया एंड मुझे कोई चांस वांस नहीं दिख रहा था कि इसको कैच करने का। ऊपर से मेरे पास बस सेवनटीन पल्स पेयर थे बट लकीली एक पल्स पेयर के अंदर ये बंदा आ गया।
Like legendary ड्रैगन को हमने कैच कर लिया। बट स्टिल जो भी हो ये वाला स्टैचू मुझे बहुत ज़्यादा इपिक लगा। तो आगे मैं अपने डेस्टिनी को बढ़ता रहा, लाइक वो सीक्रेट थी, बट बहुत दूर जाने के बाद मुझे पता चला कि सीक्रेट ट्री तो समुंदर के अंदर है, लाइक वो मैप के ही बाहर है। बट तब भी मैं उसके और बढ़ता रहा एंड जितना मैं आगे जा सकता हूँ मैं चलता रहा एंड बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद मैं सीक्रेट ट्री के पास तो आ गया, बट फिर भी मुझे पता चला कि ये लिटरली मैप के बाहर ही है। तो मैं डायरेक्टली यहाँ से रिवर्स ले लिया। नेक्स्ट कुछ दिन मैंने अपने बेस में बिताया एंड इस बार भी मेरे बेस में वापस से रेड गिर गया। या कुछ बंदे मेरे बेस पे अटैक कर देते हैं एंड हर बार ही होता है। लाइक अभी तक तो ये तीस बार हो चुका है, मैंने हर पार्ट वीडियो से काट दिया है because मुझे बहुत बोरिंग लगता है। ये लोग पता नहीं बेस में अटैक करते हैं, मैं कुत्ते की मौत मार देता हूँ, भाई इनकी औकात इतनी है। भाई जब रेड को कंप्लीट करने के बाद मैं अपने बेस में आता हूँ एंड देखता हूँ कि मेरा बेस अभी तक बहुत ज़्यादा डेवलप हो चुका है एंड मैंने बहुत सारे न्यू पल्स को कैच कर लिया है जिसमें काफ़ी सारे बॉस हैं एंड ये वाला बॉस मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आ गया था जिसको मैंने अभी कैच किया है। तो फिर क्या था, मैं इसको अपने बेस में रिलीज करने के लिए रख देता हूँ। लाइक ये इतना बड़ा साइज में था ना मेरे बेस में, लिटरली देखो आग से जल रहा है, कितना बड़ा है, मतलब एक पंख हिला के मेरा घर तोड़ देगा ये। बट स्टिल अभी से ये वाला पल मेरा फेवरेट पल में से एक है एंड लिटरली बहुत ज़्यादा जाइंट है। एंड कुछ देर बाद मैंने इसे काम दिया तो लिटरली देखो ये कैसे हथौड़ा लेके काम कर रहा है। एंड जो लोग सब्सक्राइब नहीं करोगे ना, मैं इसको तुम्हारे पीछे छोड़ दूंगा, वो भी हथौड़ा लेके। मैं फिर नेक्स्ट कुछ दिन तक अपने बेस में चले चलता रहता है, हर लोग काम करते हैं, हम लोग मज़े से देखते रहते हैं। एंड ऑल्सो स्टिल हमारा एक भी अभी तक थोड़ा ही इंक्यूबेट हुआ है, लाइक कितना टाइम लगता है इसमें। बट जो भी हो, यहाँ पर हमारे बेस का काम तो भाई काफ़ी अच्छे से चल रहा था। वैसे मैंने एक सिंपल पाल को कैच नहीं किया था, जो कि ये वाला है, ये डायनासोर, क्या ये मुझे चाहिए था स्टार्टिंग से, बट ये लिटरली स्टार्टिंग में बहुत पावरफुल था because मैं हार्डकोर मोड खेल रहा था, तो लिटरली मेरे को वन शॉट कर दे रहा था, तो मैंने इसे कैच नहीं किया स्टार्टिंग में। बट इस बार ये लिटरली कैच में आ गया बहुत ईजी तरीके से मेरे। एंड आफ्टर मैंने काफी सारे आयरन की माइनिंग की, जिन आयरन को आयरन इंगट में कन्वर्ट करने के लिए मैंने इन दोनों को काम दे दिया। एंड ऑल्सो मैं खुद निकल पड़ा कुछ और बॉसेस को ढूंढने। लिटरली ये वाला बॉस ना भाई बाकी सबसे बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, because मैं इसे फाइट करूंगा तभी तुम देख लोगे। लाइक जब मैंने इसे बैटल स्टार्ट की ना भाई, मैंने इसके ऊपर दो एरो फेंके एंड उसके बाद ही ये लिटरली खतरनाक तरीके से अपनी आंखों को शाइन करने लग गया। एंड भाई ये कूद कूद के हमला करता है, लाइक इसके ऊपर ड्रैगन बीट भी इतना ज़्यादा डैमेज नहीं कर रहा था एंड ये बहुत ज़्यादा खतरनाक है, लाइक ये कूद के ऊपर से आता है एंड हमला करता है, जो कि बहुत ज़्यादा ओवरपावर्ड चीज़ है। तो हमने इसके साथ बहुत ज़्यादा टाइम तक बैटल की, लाइक बहुत ज़्यादा टाइम तक। एंड उसके बाद जैसे तैसे हमने इसको लो कर दिया एंड आफ्टर that भाई तरीके से मैंने इसको एक ही पाल स्पीयर में कैच कर लिया। एंड इसके बाद भी हमारी सफ़र कंटिन्यू होती रही। मैं अपने नाइट विंग्स के ऊपर बैठ कर निकल पड़ा दुनिया के और नए पल्स को ढूंढने। एंड फिर मुझे यहाँ पर एक केव दिखाई जिसके अंदर एक बॉस रहता है जो कि बहुत ज़्यादा ही पावरफुल है। एंड फिर मैंने सोचा भाई इन बॉसेस को अभी नहीं हराते because ये नॉर्मल बॉसेस के ना कुछ मैक्स फॉर्म है, तो उनको बेकार में हराने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैंने डिसाइड किया था कि इस बार मैं इस मैमोस फाइम को हराऊंगा जो कि एक्चुअली बहुत ज़्यादा बड़ा है। एंड ये मैमोस फाइम नहीं है भाई वे, जो भी है ये, बट मैंने इसके साथ बैटल शुरू कर दी। एंड स्टार्टिंग से मेरे को दिख रहा था तो मुझे ये चाहिए था अपने लिए एक, तो मैंने अपने पल को भेज दिया इसे बैटल के लिए। एंड लिटरली मेरा ड्रैगन आती भाई तबाही मचा रहा था, लाइक भाई इसकी बैटल स्टार्ट हुई इससे। एंड मेरा ड्रैगन इसको लिटरली कड़ा टक्कर जाता, लाइक मुझे नहीं लगा था कि मैं लेवल ट्वेंटी फाइव का ड्रैगन ना यहाँ पर इस बड़े से मैमोस फाइम के आगे टिक पाएगा, जो भी इसका नाम है। बट स्टिल मेरे ड्रैगन ने लिटरली उसे लिटरली मारने ही वाला था, तब मैंने दोनों तक का कमांड दिया, बट उसने अपने ड्रैगन बीच से इसे निपटा डाला एंड खुद भी निपट गया उसके विंड अटैक से। लाइक क्या है ये दोनों।
बट जो भी हो काफ़ी दुख बड़ा सीन हो गया। बट ये बंदा ना मरने के बाद इतना लो कैसे, मतलब भाई तू मरने के बाद हल्का हो गया क्या, क्या हो गया तेरे साथ? मैं शील्ड मैमथ तो नहीं मिल पाया, बट फिर मैं इस कैट वाले बॉस के पास वापस आ गया। एंड भाई अगली बार इसने लिटरली बहुत गंदा मारा था, मतलब बहुत बार इसने मुझे गंदा मारा था, बट इस बार मैं इसके साथ बैटल में बैक आ गया। एंड आफ्टर that काफ़ी ट्राइज के बाद फाइनली से मैंने इसे भी कैप्चर कर लिया। फिर आगे काफ़ी देर तक उड़ने के बाद मुझे यहाँ पर एक एनिमी की वेस्ट दिखाई दी, बट इन्होंने इस बार कुछ ज़्यादा बड़े pokemon को कैप्चर कर रखा था, तो मुझे वो pokemon चाहिए था, तो मैं इनसे बैटल शुरू कर दिया। एंड लिटरली यहाँ पर वाइल्ड pokemon भी मेरी मदद कर रहे थे, पता नहीं कि बट वाइल्ड pokemon मदद कर रहे थे। तो यहाँ पर ये pokemon तुम देख सकते हो जो कि जेल में बंद है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ही बड़ा है। तो फिर क्या था, मैं इनसे बैटल करने लग गया। इन्होंने नाइट विंग्स पता नहीं कहाँ पर चपट गया था, बट जो भी यहाँ से काफ़ी सारे वाइल्ड pokemon थे, तो मैंने इनमें से एक को पकड़ लिया था एक्चुअली में। एंड आफ्टर it इन लोगों से बहुत लंबी बैटल हमारी चलती रही, लाइक सब लोग भाई हम पे ही टूट पड़े थे। तो मैं नाइट विंग्स ने कुछ को संभाला, मैंने कुछ को संभाला एंड सबको डिफीट करने के बाद फाइनली से मैं आ गया था इस pokemon को चुराने। एंड लिटरली कितना बड़ा एंड क्यूट लग रहा है, तो मैंने तुरंत इसको चुराया एंड ये टेलीपोर्ट हो गया मेरे बेस में। एंड इन सब के बाद मैंने इन बुरे लोगों को इनके करतूतों के लिए सजा दी एंड बहुत लोगों को बहुत गंदा मारा। जिसके बाद मैं घर पे आकर अपने घर को अपडेट करने लग गया, जहाँ पर मैंने बहुत सी न्यू चेस्ट लगाई थी। By the way off camera मैंने अपने बेस को बहुत ज़्यादा अपग्रेड किया है, जहाँ पर मैंने एक पल्स पेयर टेबल बनाया था, जहाँ से मैं बहुत से तरीके के पल्स पेयर को क्राफ्ट कर सकता हूँ। एंड ऑफकोर्स इनके लिए मुझे इनको पहले अनलॉक करना पड़ेगा। एंड फिर नेक्स्ट कुछ टाइम तक मैंने आयरन माइनिंग की एंड आफ्टर that मैं आ गया अपने बेस में। एंड लिटरली ये बेस अभी बहुत ही ज़्यादा कूल दिख रहा है, बट जो भी हुआ मैंने फिर इन आयरन को इनको माइंड करने दे दिया। एंड उसी बीच और एक रेड हमारे ऊपर आ गई थी। एंड इस बार मैंने डिसाइड किया था कि इन रेड में से ना एक pokemon को कैच करके रहूँगा। तो मैं लिटरली अपने पल्स पर लेके बैठ गया कि एक को तो भाई कैच करना ही है, बट भाई एक को कैच करने से पहले मेरी टीम ने इनको निपटा डाला। लाइक क्या ज़रूरत थी यार इनको निपटाने की। बट स्टिल मैं अपने बेस से काफ़ी टाइम तक दूर था, तो मेरा यहाँ से एक भी इंक्यूबेट हो चुका था। तो अब फाइनली से टाइम आ चुका है इसे हैच करने का। एंड लिटरली इसके अंदर से कुछ सारे खतरनाक पाल निकला था एंड इसको देखने के लिए काफ़ी ज़्यादा बेकरार था। तो ये रहा हमारा वो लेजेंडरी पाल। एंड लिटरली ये क्या ही दिख रहा है, लाइक इसके बॉडी में फ्लेम्स देखो, किसी और पाल के बॉडी में इतना ज़्यादा खतरनाक फ्लेम्स नहीं जैसे कि ये फ्लेम से पूरा बना हुआ है। एंड आते ही अपने काम में लग गया भाई, घर को लाइट अप कर रहा है। बट जो भी हो ये लुकिंग में बहुत ज़्यादा औसम है। By the way hardcore mode होने के बावजूद भी मैंने अपने आप को बहुत ज़्यादा अपग्रेड किया है एंड बहुत मुश्किल होता है हार्डकोर मोड पे एक्सपी गेन करना। तो जैसे तैसे मैंने यहाँ पर लेवल 26 को किया एंड जिसके बाद में कुछ और बॉस हंटिंग के लिए निकल पड़ा, because normal pulse तो कैच होती रहेंगे। एंड कुछ देर बाद ही मुझे एक डंजन मिल गया जिसके अंदर एक बहुत ज़्यादा खूबसूरत पर्ल थी एंड पता नहीं कुछ तो खा रही थी मस्त तरीके से, बट अब इसका खूबसूरती ऐसे नहीं रहने वाली। तो मैंने तुरंत इसके ऊपर ड्रैगन फेंक दिया एंड मेरा ड्रैगन आते लिटरली इसके ऊपर रश करना शुरू कर दिया। एंड फिर क्या था भाई, ये बंदी सबसे पहले पता नहीं ड्रैगन के बजाय मेरे ऊपर चढ़ रही थी, बट स्टिल मैंने इसके अटैक को डॉज वॉच किया अच्छी तरीके से। एंड आफ्टर that हमारी बैटल बहुत ज़्यादा लॉन्ग चली एंड मेरा ड्रैगन लिटरली ड्रैगन बीच से इसको बहुत मार रहा था। एंड काफ़ी लंबी बैटल के बाद फाइनली किसी मैंने इसको लो कर दिया एंड मैं अपने पल्स पर को फेंक रहा था एंड ये उसके बीच भी मेरे पे अटैक कर रहे थे। लाइक क्या खतरनाक पहल है।
बट जो भी मैं इसके अटैक से डॉट एच बचा लिटरली एंड आफ्टर it बहुत ज़्यादा ही मतलब बहुत ज़्यादा ही तगड़ा भाई, ये मेरे पीछे क्यों पड़ी है। बट स्टिल बाद में मेरे नाइट विंग्स ने सब संभाल लिया एंड आफ्टर it मैं उसके बाद अपना पल्स फेंकने लग गया and two percent catch rate था बट एक तो मिस हो गया एंड दूसरा वाला मैंने फेंका बट उसके अटैक ने मुझे आके हिट कर दिया एंड डॉज करने के बाद भी मैं मर गया। बट स्टिल मेरे मरने के बावजूद भी वो बॉस कैप्चर हो गई एंड मुझे देखने को मिला बॉस फर्स्ट किल। जो भी हो इसने मुझे मार दिया बट अब फाइनली किसी से मेरे वेस्ट में काम करना पड़ेगा। नेक्स्ट कुछ दिन तक मैं अपने वेस्ट में रुका because मैंने एक को हैच होने रख दिया था एंड आफ्टर it उसी बीच ही भाई यहाँ पर एक रेड आ गई एंड इस बार मैंने सोच लिया था कि इस रेड से एक pokemon को तो कैप्चर करके रहूंगा ही। तो भाई यहाँ से तीन पल चार पल बाकी थे एंड एक पे मैंने पल पे फेंक दिया एंड मैं रेडी था कि अगर निकल गया तो फिर से फेंकूंगा बट स्टिल एक ही में ही एक कैप्चर हो गया जो कि बहुत अच्छी बात है। मेरे सारे पल्स को देखा कैसे गंदा मार रहे उन्हें। तो बहुत दिनों तक मैंने वेस्ट में ग्राइंडिंग की एंड अब फाइनली किसी मैं रेडी हूँ और एक बड़े बॉस को मारने के लिए। एंड ये वाला बॉस ना कुछ ज़्यादा ही ताकतवर है, अगले सब बॉस में से ये वाला कुछ ज़्यादा ही ओवर पावर है जिसको मैं मारने फिलहाल जा रहा हूँ। तो मुझे काफ़ी दूर तक जाना पड़ा उसके लिए एंड रात तक मैं उसके पास पहुँच गया। बट यहाँ पर तो भाई दो कुछ और बॉसेस उड़ रहे थे। Like ये दो पल्स क्या चीज़ है भाई, कितने ज़्यादा कूल लग रहा है। Like ये तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा होगा तो मैं यहाँ पर कुछ इफेक्ट वेफेक्ट डाल देता हूँ जिसके खातिर तुम इस पल्स को देख पाओगे। तो देखो भाई ये कितना ज़्यादा ही खतरनाक पल्स दिख रहे हैं बट स्टिल मुझे इनमें से एक को कैच करना ही है। बट भाई यहाँ पर पास में बॉस भी खड़ा हुआ था जो कि लिटरली मेरे पे अटैक कर रहा है एंड अब बहुत ज़्यादा खतरनाक मूवमेंट हो चुका है because मुझे एक साथ तीन तीन पल से लड़ना पड़ेगा एंड उनमें से मुझे तीनों को कैच करना है। तो भाई बॉस तो बहुत खतरनाक है यहाँ का बट स्टिल मैं सुबह तक सर्वाइव करने में सक्सेसफुल हो गया एंड लिटरली यहाँ पर क्या ही खतरनाक बैटल हो रहा है, कौन किसको मार रहा है भाई, कौन किसको मार रहा है बताओ मुझे। बट जो भी मुझे इस वाले पल को पहले कैच करना पड़ेगा because boss तो अभी नहीं मरने वाला। बट पता नहीं भाई ये बंदा अलग ही बॉस से बनने में पड़ा है। बट स्टिल बहुत टाइम के बाद फाइनली किसी मैंने इस बंदे को कैप्चर कर लिया एंड लिटरली ये मेरे अल्ट्रा मतलब मेगा स्पीयर के अंदर जैसे तैसे ही आ गया। एंड अब आई थी बॉस की एंड अब भाई बिल्कुल वन वन का बैटल था बॉस से हमारी। बट अब इस बॉस का टारगेट से मैं अकेला हूँ तो फिर क्या था, इसने मेरे पर एक खतरनाक अटैक मारी एंड स्टिल मुझे फिनिश आउट कर दिया। एंड लास्ट बॉस ने लिटरली मेरे सारे पल्स को मार दिया था तो मैंने अपने पल्स को रिवाइव होने के लिए रख दिया एंड मैं यहाँ पर घूमने लगा। एंड कुछ देर घूमने के बाद फाइनली किसी मुझे मिल गया ब्लैक मार्केटर। अब ये बंदा लिटरली पल्स को खरीदता है एंड कुछ खतरनाक लेजेंडरी पल्स को सेल भी करता है ब्लैक मार्केट से। Like कितने खतरनाक पल्स है भाई इसके पास, सारे सारे लेजेंडरीज है। बट स्टिल जो भी है मैंने अपने काफ़ी सारे पल्स को यहाँ पर बेच दिया जो कि एक्चुअली मैं डुप्लीकेट कैच की थी एंड जो कि ज़्यादा रेयर नहीं थे। सब पल्स को बेचने के बाद भी मेरे पास सेवनटीन हंड्रेड गोल्ड हो पाए जो कि इनफ नहीं है एक लेजेंडरी पल्स को खरीदने के लिए। बट जो भी हो इसी बीच मेरे सारे पल्स वापस से हील हो गए तो मैं वापस से उसी बॉस की ओर निकल पड़ा एंड इस बार मैं बिल्कुल तैयार हूँ इस खतरनाक बॉस को हराने के लिए because मैं पूरे प्रिपरेशन के साथ आया हूँ। तो स्टार्टिंग में यहाँ पर बैठा हुआ था एंड अब ज़्यादातर ये खुश नहीं रहने वाला because मैंने अपने बॉल को फेंक दिया इसके ऊपर बैटल करने के लिए एंड लिटरली मैंने इस ईगल को फेंक के बहुत बड़ी गलती की because इसके पास कोई पावरफुल मूव है नहीं। लेकिन करता क्या है भाई, करता क्या है ये बंदा, ये डैमेज भी नहीं दे पा रहा। बट स्टिल काफ़ी देर तक फाइट के बाद फाइनली किसी मैंने अपने पल को बदला एंड ये भाई तू तू मेरे ड्रैगन को मारना मेरे पीछे क्यों पड़ा है? बट जो भी हो, यहाँ पर बहुत लंबा देर तक फाइट चली हमारी। एंड फाइट होते होते लिटरली भाई ये बंदा मेरे को मारने की ट्राई कर रहा था। ऊपर से मैं ड्रैगन भाई मजे लूट रहा है इसकी। बट जो भी हो, बहुत देर तक हमारी फाइट चली। एंड मैं अपने पल को बदलता रहा बिकॉज मेरा जब एक पल को ये लो कर देता ना, मैं तुरंत दूसरे पल को बदलता होता कि एक पल मेरे पोकेबॉल के अंदर बैठ के हील हो सके। या और फिर क्या था, बहुत ज़्यादा खतरनाक बैटल चली हमारी। एंड लिटरली ये बॉस कुछ ज़्यादा ही स्मार्ट है यार, मेरे पल्स को अटैक करने के बजाय मेरे को अटैक कर रहा है। इसके अटैक लिटरली कुछ जीपीएस लगे हुए हैं जो कि मेरे को ट्रैक भी कर सकते हैं। बट जो भी हो, ये बैटल शाम तक चलती जाती है। एंड जैसे जैसे मैं इसको लो कर देता हूँ, आफ्टर दैट मैं अपना मेगा पल्स पर फेंकता हूँ इसके ऊपर। एंड मुझे नहीं लगा था कि कैच हो जाएगा, but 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 I am still lucky, ये लिटरली एक ही पल्स स्पीयर में कैच हो गया। एंड इसके साथ साथ सबसे खतरनाक बॉस जो अभी तक मेरे को दिखा था उसको मैंने फाइनली कैप्चर कर लिया। तो फाइनली तरीके से हमने बहुत सारे बॉस को हरा दिया है एंड बहुत से न्यू पल्स को कैच भी किया एंड हमारा बेस काफी तगड़ा हो चुका है। तो आई गेस इस वीडियो के लिए इतना ही काफी होगा। एंड लिटरली इस वीडियो का लेंथ दो घंटे तक होता अगर मुझे इस वीडियो को जल्दी से जल्दी नहीं बनाना होता, लाइक गेम न्यू आया तो मुझे जल्दी से जल्दी वीडियो अपलोड करना पड़ेगा, तो इसीलिए मैंने इस वीडियो को जल्दी से जल्दी बना दिया। बाय द वे गाइस, तुम ये वीडियो एंड ये गेम कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। एंड अगर तुम ये palworld के ऊपर और वीडियो देखना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर से लिख देना। एंड इसकी पार्ट टू बहुत जल्द आने वाली है, so make sure you subscribe the channel. So let's bye guys, meet you again in next video.